हेलो दोस्तों, vandaroga की परीक्षा से संबंधित एक टॉपिक है योजनाएँ। इनके बारे में हम कुछ विस्तृत अध्ययन करेंगे और साथ ही जो है जो गवर्नमेंट की जो मेन ऑफिशियल वेबसाइट से संबंधित जो योजनाएँ जो है उसमें हाईलाइट की गई हैं उनके बारे में देखेंगे। तो जो योजनाएँ हैं ये निम्न भागों में विभाजित की जा सकती हैं। एक तो केंद्र प्रायोजित योजना, इसको सी एस एस बोलते हैं। एक राज्य वित्त पोषित योजना, राज्य वित्त पोषित दो प्रकार की हो सकती है। एक स्टेट सेक्टर प्लान्स होते हैं और दूसरा डिस्ट्रिक्ट सेक्टर वाइज होते हैं। डिस्ट्रिक्ट सेक्टर वाइज वो होते हैं जो किसी जिला विशेष में चलाए जा रहे हों। एक है केंद्रीय क्षेत्र की योजनाएँ। केंद्रीय क्षेत्र की योजनाएँ अर्थात सी एस, इसमें जो है खर्चा हंड्रेड परसेंट केंद्र करती है। और जी जो सी एस एस वाली योजनाएँ होती हैं इसमें केंद्र और दो और राज्य दोनों मिलके खर्चा करते हैं। तो जो स्टेट सेक्टर प्लान्स पहले हम लोग देखेंगे। तो इसमें प्रश्न कौन कौन से आ सकते हैं? ऐसे आ सकता है कि निम्न में से कौन सी योजना राज्य वित्त पोषित जिला स्तर की है, उसमें कोई भी आ, कुछ योजनाओं के नाम दे सकते हैं। अगला प्रश्न कैसे क्या हो सकता है, उत्तर प्रदेश द्वारा पर्यावरण संरक्षण के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार कौन सा है? दो चार पुरस्कार दे दे देंगे, उसमें से पूछेंगे इसमें से उत्तर प्रदेश द्वारा कौन सा दिया जाता है। और एक ऐसे हो सकता है कि सामाजिक वानिकी के संबंध में आ, कौन सा कथन सत्य है या सत्य नहीं है। दो या चार पॉइंट बना देंगे, उसमें पूछेंगे कि कौन कौन से सामाजिक वानिकी के संदर्भ में सत्य है। उसमें बता देंगे कि जो है इसमें इस सन में ये प्लान आया था और इसको इसका नोडल मंत्रालय ये है या फिर नोडल एजेंसी ये है, इस तरह से कुछ दे सकते हैं। तो हम लोग अपना जो है इसमें अध्ययन देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं सामाजिक वानिकी योजना। अब इस सामाजिक वानिकी योजना में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो देखेंगे जो उत्तर प्रदेश में सामाजिक वानिकी योजना आई थी वह nineteen, nineteen seventy nine, nineteen seventy nine में आई थी और इसे वर्ल्ड बैंक से जो है पोषण पोषित किया जाता है, अर्थात इसकी फंडिंग है वो वर्ल्ड बैंक देती है। सामाजिक वानिकी है क्या? सामाजिक वानिकी अर्थात समाज से लोगों को वन के विकास के लिए जोड़ना। वन का विकास कैसे हो सकता है समाज से? एक तो सामुदायिक भूमि हो, सामुदायिक भूमि वो होती है जैसे कि जो ग्राम पंचायत के अंडर में होती है, इस तरह की भूमि जो है सामुदायिक होती है, या फिर जो ब्लॉक समितियों के अंडर में होती है वो। और नहरों के किनारों की भूमि या फिर रेल की किनारे की भूमि, किसी गांव से जैसे रेल होके गुजरती है या फिर पास से गुजरती है तो उसके आसपास की भूमि, या फिर सड़क के किनारे की भूमि, ये सारे जो है भूमि आती हैं जहाँ पर सामाजिक वानिकी होता है। और लघु काष्ठ उद्योग हेतु कच्चा माल। अच्छा, इसमें जो सामाजिक वानिकी में है तो पेड़ काटने से संबंधित कई नियम सख्त हैं, लेकिन लघु काष्ठ क्या होता है? लघु काष्ठ वो होता है जिस पेड़ की ऊंचाई ज़्यादा ना हो, केवल झाड़ी के रूप में हो, छोटा पेड़ हो, ऐसी जो है उससे उस पेड़ के सूख जाने पर जो होती है काष्ठ उसको लघु काष्ठ बोलते हैं। तो उद्योग हेतु कच्चा माल। और अगला क्या है, सभी जनपदों के ग्रामीण क्षेत्रों में लागू। हाँ, एक चीज़ यह ध्यान देने वाली बात है कि जो सामुदायिक वन वाली योजना है या सामुदायिक वन वाली योजना है, सब वानिकी वाली, या जो है इसमें शहरी क्षेत्र में नहीं है, शहरी क्षेत्र के लिए दूसरी योजना है। यह जो योजना है वो केवल ग्रामीण क्षेत्रों के लिए है। तो सामुदायिक योजना ग्रामीण क्षेत्र में लागू होती है, एक पॉइंट हो गया। एक दूसरा है कि सामाजिक वानिकी के अंतर्गत दो जो है उपयोजनाएँ भी हैं। उपयोजनाएँ कौन कौन सी हैं? वह है, एक है special component sub plan for S C S T, एक तो एस सी एस टी के लिए जो है योजना है, और दूसरा है फॉर ट्राइबल सब प्लान, और दूसरा है जो जनजातियाँ होती हैं उनके लिए जो है एक उपयोजना है। दो उपयोजनाएँ हैं। और अगला देखते हैं पॉइंट क्या है। अगला पॉइंट ये है इसमें कि जो औद्योगिक पल्प वुड वृक्षारोपण योजना पहले चलाई जाती थी, इसको जो है 2011 में समाप्त कर दिया गया था। और इसको, इसके जो प्रावधान थे या फिर इसके अंतर्गत जो अधिकार दिया गया था वो जो है 2012 और 13 में, 2012 और 13 में सामाजिक वानिकी योजना के अंतर्गत ही शामिल कर दिया गया। अब ये तो आप लोग देख चुके हैं सामाजिक वानिकी योजना कब आई थी, 1979 में। अच्छा, पल्प वुड क्या होता है, एक चीज़ ये भी देखने वाली है। पल्प वुड वो होता है जिसकी लकड़ियाँ जो है आ, कुछ उद्योगों में यूज की जाती हैं, जैसे कि माचिस उद्योग हुआ, प्लाईवुड हुआ, कत्था उद्योग है, हार्डवुड उद्योग है। ये सारी जो लकड़ियाँ होती थीं ये पल्प वुड में आती थीं। इसके लिए जो है अलग से एक योजना थी जिसको जो है 2012-13 में समाप्त कर समाप्त करके इससे संबंधित प्रावधान सामाजिक वानिकी में जोड़ दिए गए। अगला हम लोग क्या देखेंगे, ये सारा जो है आ, ये आ, जो राज्य स्तर की है उसके अंतर्गत चल रहा है। शहरी क्षेत्रों में सामाजिक वानिकी कार्य योजना, शहरी क्षेत्रों में सामाजिक वानिकी कार्य योजना एक हो गया। जैसे कि सामाजिक वानिकी जो है ग्रामीण क्षेत्र में है एक योजना, और सामाजिक वानिकी योजना शहरी क्षेत्र के लिए अलग दूसरी है। तीसरी तीसरी क्या है, हरित पट्टी विकास योजना। हरित पट्टी विकास योजना जो है वह 2013-14 से प्रारंभ की गई थी। हरित पट्टी का मतलब ये है कि रेलवे किनारे, वही रेलवे किनारे या फिर जो है आ, किसी रोड के किनारे जो है हरित पट्टी का विकास करना। और यह जो योजना है यह वन निगम द्वारा वित्त पोषित की जाती है। वन निगम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जो है आपको देखना पड़ेगा अच्छे से। <clears throat> तो इसके बारे में कुछ जो प्रावधान है वो हम लोग देख लेंगे। जो वन निगम है, फॉरेस्ट कॉरपोरेशन इसको इंग्लिश में बोलते हैं, यूपी में वन अधि जो वन निगम है अर्थात कॉरपोरेशन, वह उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया था। यह स्टेट गवर्नमेंट के स्थानीय निकाय के रूप में इसे जो है स्थापित किया गया है। बाकी कई सारे राज्य में हैं जहां वन निगम जो है वो एक वो कंपनी अधिनियम के अंतर्गत अठारह सौ संभवतः अठारह सौ अस्सी है, कन्फर्म नहीं है मुझे, लेकिन जो है यह कंपनी अधिनियम के अंतर्गत जो है पंजीकृत होते हैं। लेकिन जो उत्तर प्रदेश का जो फॉरेस्ट कॉरपोरेशन है यह कंपनी अधिनियम के अंतर्गत नहीं है, यह है स्टेट गवर्नमेंट का एक स्थानीय निकाय, अर्थात ये पूर्ण रूप से गवर्नमेंट के अंडर में है। इसके कार्य क्या क्या होते हैं? कार्य में होते हैं जो लघु वनोपज होते हैं उनका जो है एकत्रीकरण करना, निष्पादन करना या ई नीलामी के द्वारा उनको बेचना।
और दूसरा कार्य क्या है? दूसरा कार्य उत्तर प्रदेश में इनको दिया गया है कि तेंदूपत्ता संग्रहण और निस्तारण। तीसरा कार्य है जड़ी बूटियों का वही संग्रहण और निस्तारण। और एक है पीएम वन धन योजना में कार्यदायी संस्था के रूप में में इसको जो है स्थापित किया गया है। वन धन योजना 2019-20 में आई थी। तो ये हो गया है हरित पट्टी विकास योजना। हरित पट्टी विकास योजना को जो है कौन वित्त पोषित करता है? वन निगम, अर्थात फॉरेस्ट कॉरपोरेशन। अब देखते हैं इसमें वन निर्माण, सॉरी भवन निर्माण। भवन निर्माण का अर्थ है कि जो वन क्षेत्र में जो वन के कर्मी रहते हैं, अधिकारी रहते हैं, उनके लिए जो है कुछ आवास बनाए जाते हैं। तो इससे संबंधित जो है योजना उससे वह जो है वन निर्माण के अंतर्गत आती है। यह जो इसके लॉ हैं वह उन्नीस सौ, जो वन अधिनियम 1927 है उसके अंतर्गत आते हैं। अगला देखेंगे हम लोग, अभी जो पुरस्कार वाला क्वेश्चन जो मैंने पुटअप किया था शुरुआत में उसी से संबंधित है। तो वीर अब्दुल हामिद वन और वन्यजीव पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है। इसकी शुरुआत जो है 2012-13 से की गई थी और इसे वन विभाग के अंतर्गत रखा गया है। अर्थात अगर जिसको जो जो पुरस्कार प्राप्त कर उसको जिसको लगता है कि वह पुरस्कार पाने का हकदार है तो वो अपने कार्य सूची और वगैरह जो है इसी वन विभाग की वेबसाइट पर पंजीकृत करेगा या फिर उस पर जो है अपना आवेदन करेगा। तो इसमें व्यक्तिगत जो श्रेणी होती है उसमें एक लाख रुपए दिया जाता है और संस्थागत श्रेणी अर्थात जैसे कि किसी कॉलेज या फिर किसी इंस्टीट्यूट वगैरह को जो दिया जाता है वो दो लाख रुपए दिया जाता है। अगला देखते हैं, अगला है वन महोत्सव का आयोजन। वन महोत्सव का आयोजन एक से सात जुलाई के बीच में किया जाता है। देश में जो पहले वन महोत्सव की जो शुरुआत की गई थी वह 1950 में के एम मुंशी द्वारा की गई थी। यह जो है कृषि मंत्री थे उस समय के। अच्छा, यूपी में वन महोत्सव की शुरुआत जो है वो 1950 में हुई थी या उन्नीस सौ बावन? हालांकि यहाँ पर उन्नीस सौ बावन मैंने लिखा है। क्यों लिखा है? क्योंकि कुछ जगह डॉक्यूमेंट देखने पर पता चलता है उन्नीस सौ बावन में जो है की गई थी। लेकिन अभी अगर जो आप चैट जी जीपीडी से जीपीटी से सर्च करेंगे कि वन महोत्सव की शुरुआत उत्तर प्रदेश में कब की थी, की गई थी, तो वह बताएगा कि इस चीज़ का कोई फिक्स रिकॉर्ड नहीं है, तो इसीलिए यह कन्फर्म नहीं है। जहाँ तक ये नहीं आना चाहिए, अगर जो आएगा तो यही आएगा 1950 वाला ऑप्शन। तो अगला देखिए जो 2022 वाला जो वन महोत्सव हुआ था उसका जो है शुभारंभ चित्रकूट से किया गया था। उसका शुभारंभ कहाँ से किया गया था? चित्रकूट से। और इसका लक्ष्य रखा गया है कि इस साल इस साल 35 करोड़ पेड़ लगाए जाएंगे। और पिछली बार जो है जो 2021 में वन महोत्सव आयोजित हुआ था उसमें कितना रखा गया था? 30 करोड़, 30 करोड़, 30 करोड़। इसका मतलब है 5 करोड़ इस बार जो है ज़्यादा लक्ष्य रखा गया है। अब अगला कौन सा है? अगला है पौध प्रबंधन योजना, पौधशाला प्रबंधन योजना। पौधशाला का मतलब ये है कि लैब में ग्रीन हाउस जो इफ़ेक्ट पैदा करके पेड़ों को तैयार किया जाता है, अर्थात जो नर्सरी बनाई जाती है। तो जो नर्सरी विकास से संबंधित योजना है या फिर उनके मैनेजमेंट से संबंधित योजना है वो इसके अंतर्गत आती है। अब पौधशाला में कितने ये भी होता है ना कि कितनी कौन कौन से पेड़ या फिर कितनी ऊंचाई तक के पेड़ होंगे, तो आठ से बारह फुट ऊंचाई तक के ये मैक्सिमम है, इतनी ऊंचाई तक के वृक्ष जो है तैयार किए जाते हैं। तो ये सारा आपका कितना क्या हो गया, ये सारा आपका हो गया स्टेट सेक्टर प्लान, यानी जो राज्य के जरिए जो है पूरे प्रदेश में, राज्य के जरिए पूरे प्रदेश में जो है अपनी फंडिंग से जो है चलाए जाते हैं। अब अगला देखते हैं डिस्ट्रिक्ट सेक्टर वाइज, अर्थात राज्य अपनी निधि से अर्थात अपने फाइनेंस से किसी स्पेशल डिस्ट्रिक्ट में चलाता है। स्पेशल डिस्ट्रिक्ट का मतलब है कि केवल उसी डिस्ट्रिक्ट में चल रही होगी, बाकी अन्य जगह नहीं चल रही होगी। और इससे पहले वाली योजनाएँ क्या थी कि वो जो है पूरे उत्तर प्रदेश में चल रही होंगी। अब इसमें देखिए क्या है, राज्य द्वारा वित्त, राज्य द्वारा पोषित होती हैं, ये तो सही बात है। और जिला विशेष में चलाया जाने वाला प्रोग्राम, जिला विशेष अर्थात जैसे कि लखीमपुर के दुधवा में अगर जो कोई योजना चल रही है तो केवल वहीं चल रही है, दुधवा मतलब इससे संबंधित कोई दूसरी योजना कहीं और नहीं चल रही होगी। तो देखते हैं, हालाँकि दुधवा जो है वो जो है सीएस के अंतर्गत आ जाती है, अर्थात सेंट्रल सेक्टर स्कीम, अर्थात उसका खर्चा पूरा केंद्र सरकार देती है। तो देखेंगे हम लोग लाख भौस पक्षी विहार कन्नौज में, और दूसरा है नवाबगंज पक्षी विहार, नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव में। यहाँ पर इको टूरिज्म डेवलपमेंट जो प्रोग्राम चलाया जा रहा है डिस्ट्रिक्ट वाइज, ये राज्य सरकार द्वारा, केंद्र का इसमें जो है कोई जो है मतलब योगदान नहीं है। अब इटावा में लायन सफारी पार्क और बब्बर शेर प्रजनन केंद्र, ये सारे इंपॉर्टेंट है। ये ऐसे पूछ सकते हैं कि लायन सफारी पार्क कहाँ जो है आ, मतलब कहाँ चलाया जा रहा है, या फिर बब्बर शेर प्रजनन केंद्र कहाँ है, नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ है, इको टूरिज्म डेवलपमेंट प्रोग्राम कहाँ चलाया जा रहा है, किस जो है पक्षी विहार में इको टूरिज्म डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया जा रहा है, इस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं। अगला देखेंगे, लखनऊ के कुकरैल वन में जैव विविधता केंद्र स्थापित किया गया है। ये एकदम फैक्ट वाले क्वेश्चन है। कानपुर के प्राणी उद्यान में बाल रेल बाल रेल चलाई जा रही है। ऐसे पूछ सकते हैं कि बाल रेल किस जो है पार्क में चलाई जा रही है, तो सिंपल सी बात है कानपुर राष्ट्रीय उद्यान, कानपुर प्राणी उद्यान। इसके अलावा लखनऊ के प्राणी उद्यान में भी जो है बाल रेल चलाई जा रही है, लेकिन अब और उसका आधुनिकीकरण भी अब किया जा रहा है। अगला देखेंगे वन बंदोबस्त योजना। इस जो वन बंदोबस्त है इस पर एक जो है कंप्लीट वीडियो आएगा जिस पे जो है जो गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट के आधार पर सेटलमेंट करने के लिए जो जो नियम है वो सारे बनाए जाएंगे। यहाँ पर भी आप केवल इतना देख लीजिए कि वनों का सर्वे, सीमांकन और अतिक्रमण से बचाना ही वन बंदोबस्त है। और यह जो है वह जो है वन अधिनियम 1927 और वन अधिकार अधिनियम अर्थात जिसमें अनुसूचित जनजातियों के अधिकारों का संरक्षण करते हुए वनों का जो संरक्षण होता है उससे संबंधित 2006 में अधिनियम था। इसके अंतर्गत जो है वन बंदोबस्त किया जाता है। अब हम लोग देखेंगे केंद्र प्रायोजित योजना। केंद्र प्रायोजित योजना अर्थात सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। इसका मतलब है कि इन इसमें जो है खर्चा कौन कौन करेगा, केंद्र और राज्य सरकार दोनों लोग मिलके करेंगे। तो पहला तो ये है टाइगर प्रोजेक्ट। तो टाइगर प्रोजेक्ट क्या है? टाइगर प्रोजेक्ट जो है दुधवा में चलाया, दुधवा में शुरू किया गया था सन उन्नीस सौ सतासी से, ठीक है। अब नाउ इसमें अभी न, अभी क्या कर दिया गया है, अभी जो है दुधवा को और किशनपुर वन्यजीव विहार को, कतरनिया घाट को मिलाकर एक कंप्लीट जोन बनाया गया है। और 2014 में इसमें पीलीभीत वन प्रभाग को भी टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल कर लिया गया था। पहला हो गया टाइगर प्रोजेक्ट और दूसरा है प्रोजेक्ट एलिफेंट। प्रोजेक्ट एलिफेंट ये उन्नीस सौ बावन में शुरू किया गया था और जो यूपी में तीन वन प्रभाग में जो है यह कार्यक्रम चलाया जा रहा है। एक तो शिवालिक, एक बिजनौर, एक नजीबाबाद, तीन जगह वन प्रभाग, तीन के वन प्रभाग में प्रोजेक्ट एलिफेंट चलाया जा रहा है। पूछ पूछ सकते हैं कि ये वन प्रभाग किस वन प्रभाग में जो है एलिफेंट प्रोजेक्ट एलिफेंट चलाया जा रहा है। अगला है national plan for conservation of aquatic ecosystem N P C A। यह जो है वेटलैंड कंजर्वेशन के लिए चलाया जा रहा है। यह जो है 2013 में शुरू किया गया था। ये सारे केंद्र की योजनाएं हैं जो कि जो है केंद्र और राज्य राज्य दोनों लोग मिलके खर्चा उठाते हैं इसका। नेशनल फॉरेस्टेशन प्रोग्राम, इसको जो है 2000 और 2000 2001 के बजट में शामिल किया गया था। अन्य योजनाएं, अब कुछ अन्य योजनाएं भी हैं जैसे कि फॉरेस्टेशन से संबंधित नमामि गंगे योजना, कृषि वानिकी या एग्रो फॉरेस्ट्री, बम्बू मिशन, औषधीय पौधों के संबंधित योजना। यह योजनाएं नेक्स्ट वीडियो में होंगी। अगर जो आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you.